आज की कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे sanskrit sarita bhaag 3 का सातवां पाठ, kavikulguruhKalidasah। इस पाठ में हम लोग कालिदास के बारे में सीखेंगे। आप प्रस्तावना में देख रहे हैं, लिखा है sanskrit साहित्य में कालिदास का नाम सुप्रसिद्ध है। संसार के अन्य सभी साहित्यकारों में इनका स्थान सर्वोपरि है। ये बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। अपनी रचनाओं में इन्होंने sanskrit साहित्य का सम्मान बढ़ाया है, चाहे वह काव्यशैली हो या नाट्यशैली, दोनों ही रूपों में कालिदास ने अपनी लेखनी को अमर किया है। एक ओर मेघदूतम, रघुवंशम जैसे महान काव्य ग्रंथों की रचना करके विश्व में sanskrit भाषा का मान बढ़ाया, तो दूसरी ओर अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक लिखकर sanskrit साहित्य के गौरव को ऊंचा किया। काव्येषु नाटकम रम्य तत्र रम्या शकुंतला। काव्यों में नाटक सबसे सुंदर है, वह सुंदर नाटक है क्या? शकुंतला। कथनानुसार, उनके कहने के अनुसार अभिज्ञान शाकुंतलम विश्व के श्रेष्ठ नाटकों में गिना जाता है। अभिज्ञान शकुंतलम जो है विश्व के सभी नाटकों में सबसे श्रेष्ठ है। इसमें सम्राट दुष्यंत और शकुंतला की अमर प्रेम कथा वर्णित है। एक साथ स्वर्गलोक और पृथ्वीलोक का मिलन इस नाटक की अनुपम घटना है। एक साथ यहाँ पे स्वर्गलोक और पृथ्वीलोक के मेल को दर्शाया गया है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपना टॉपिक। कविषु कालिदास श्रेष्ठ कविषु कालिदास श्रेष्ठतमः अस्ति। कवियों में कालिदास सबसे श्रेष्ठ हैं। अयं कवि कुलगुरुः नाम्नः सुप्रसिद्धः। यह कवियों के कुलगुरु, कवियों में श्रेष्ठ गुरु के नाम से प्रसिद्ध हैं। न केवलं भारतवर्षे अपितु विश्वस्य सर्वासां भाषाणां कविषु अस्य गणना सर्वोपरि अस्ति। न केवल भारतवर्ष में बल्कि विश्व के सभी भाषाओं के कवियों में इनकी गणना सर्वोपरि है। कथ्यते यत् अयं महाकवि बाल्यकाले महान मूर्खः आसीत्। कहा जाता है कि यह महाकवि बाल्यकाले यानी बचपन में महान मूर्ख थे। एकदा एकस्मिन् वृक्षस्य शाखायाम् उपविश्य तस्या शाखाया कर्तनं करोति स्म। एक बार एक पेड़ की शाखा यानी डाली पर बैठकर, उपविश्य बैठकर उसकी शाखा को काट रहे थे। एकस्या राजकन्यायाः व्यवहारेण दुखिता भूत्वा पंडिताः तं मूर्ख कालिदासं राजगृहम् आनीतवन्तः। एक राजकन्या के व्यवहार से दुखित होकर के पंडितों ने उस महान मूर्ख कालिदास को राजा के दरबार में लाया।
विद्योत्तमा नाम राजकन्यया सह छलेन कालिदासस्य विवाहं कारितवन्तः सर्वे पंडिताः। विद्योत्तमा नाम की राजकन्या के साथ धोखे से कालिदास का विवाह उन सभी पंडितों ने करवाया। विद्योत्तमा विदुषी आसीत्। विद्योत्तमा पढ़ी लिखी थी, ज्ञानी थी। विवाहस्य प्रथम रात्रौ एव कालिदासस्य मूर्खतां ज्ञात्वा स अतीव दुःखिनी अभवत्। विवाह की पहली रात को ही कालिदास की मूर्खता को जानकर वह बहुत दुखी हुई। ततः पत्न्या प्रताड़नेन अयं मूर्खः कालिदासः गृहं परित्यज्य एकांते काली देव्या साधनां कृतवान्। पत्नी की उसके बाद पत्नी की प्रताड़ना से, पत्नी के फटकार से यह कालिदास दुखित होकर के घर त्याग कर एकांत में काली देवी की आराधना की। तस्य निष्ठया प्रसन्नो भूत्वा, उनके निष्ठा से प्रसन्न होकर देवी वरम ददौ, देवी ने वर दिया। वरम लब्ध्वा सह अद्वितीय अद्वितीयः विद्वानः अभवत्। वरदान प्राप्त करके वह अद्वितीय यानी उनके जैसा कोई नहीं विद्वान हुए। अनंतरम सह अनेकान् ग्रंथान् अरचत। उसके बाद उन्होंने अनेकों ग्रंथों की रचना की। तस्य प्रसिद्धे महाकाव्ये सतः, उनके प्रसिद्ध महाकाव्य हैं कुमार संभवम रघुवंशम च। ये दो महाकाव्य हैं कुमार संभवम और रघुवंशम। द्वे काव्य खंडे सतः, दो काव्य काव्य खंड हैं ऋतु संहारम मेघदूतम च, ऋतु संहार और मेघदूतम। अनेन सह महाकवि त्रीणि नाटकानि अपि अरचत। इसके अतिरिक्त महाकवि कालिदास ने तीन नाटकों की रचना भी की, विक्रमोर्वशीयम, मालाविकाग्निमित्रम और अभिज्ञान शकुंतलम। ये तीनों उनके नाटक हैं, विक्रमोर्वशीयम, मालाविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शकुंतलम चेति। नाटकेषु अभिज्ञान शकुंतलम विश्वे महतीं ख्यातिम् अलभत। नाटकों में अभिज्ञान शकुंतलम को विश्व में बहुत ही प्रसिद्धि मिली। अभिज्ञान शकु शकुंतलस्य नाटकस्य नायकः पुरुवंशी सम्राट दुष्यंत अस्ति। अभिज्ञान शकुंतलम के नाटक पुरुवंश नाटक के नायक पुरुवंश के सम्राट दुष्यंत हैं। नायिका प्रकृति कन्या शकुंतला च, और उसकी नायिका जो है, हीरोइन जो है, वो प्रकृति कन्या शकुंतला है। एकदा वने आखेटं कुर्वन् दुष्यन्तः कण्व कण्वस्य आश्रमम् आगतवान्। एक बार वन में आखेटम यानी शिकार करते हुए दुष्यंत कण्व ऋषि के आश्रम में आश्रम को आए। आश्रम में शकुंतला एकाकिनी, आश्रम में शकुंतला अकेली थी। दुष्यंत आश्रमम् उपविश्य, दुष्यंत दूसरे दुष्यंतः आश्रमं प्रविश्य तापसी कन्यायाः शकुंतलायाः रूपलावण्यं दृष्ट्वा तस्या अनुरक्तवान्। आश्रम में प्रवेश कर तापसी कन्या शकुंतला की रूप लावण्य यानी रूप की सुंदरता को दृष्ट्वा देखकर तस्या अनुरक्तवान, उस पर वो मोहित हुए। शकुंतला अपि दुष्यंतम दृष्ट्वा, शकुंतला भी दुष्यंत को देखकर तम प्रति उसके प्रति अनुरक्ता अभवत, अनुरक्त हुई यानी मोहित हुई। अनेन परस्परम अनुरागम जाता, इससे आपस में प्यार हुआ। कतिपय दिनेषु आश्रमे तौ गंधर्व विवाहम अकुरुताम। कुछ दिनों में ही आश्रम में उन दोनों ने गंधर्व विवाह किया। पुनः कानिचन दिनानि यापयित्वा दुष्यन्तः स्वराजधानीं गतवान्। परं च गमनसमये सः स्वयस्य नामाक्षरयुता मुद्रिकाम् अभिज्ञान रूपेण अददत्। पुनः कानिचन कुछ दिनों यापयित्वा रहकर दुष्यंत स्वराजधानी अपनी राजधानी गतवान गए। परंतु गमन समय, लेकिन जाते समय सह उन्होंने स्वस्य अपने नाम अक्षरयुता अपने नाम के अक्षर की लिखी हुई मुद्रिका अंगूठी अभिज्ञान रूपेण यादगार के रूप में दी। सोम तीर्थात् पुनरागत्य महर्षि कण्व शकुंतला दुष्यंत विषयकम वृतम ज्ञातवान। सोम तीर्थ से वापस आकर के महर्षि कण्व ने शकुंतला और दुष्यंत के विषय में सारी बात जानी। तदा सह, तब उन्होंने शकुंतलां पतिगृहं प्रेषितवान, शकुंतला को पति के घर भेजा। परम च और लेकिन दुर्वासा शापवशात, दुर्वासा के शाप के कारण दुष्यंत शकुंतलां न स्वीकृतवान, दुष्यंत ने शकुंतला को स्वीकार नहीं किया। दुखिता शकुंतले दुखिता शकुंतला मारीचे आश्रमे निवासम अकरोत्। दुखी होकर के शकुंतला ने मरीच आश्रम में निवास किया। तत्र सा एकम बालकम असूयत। वहाँ उसने एक बालक को जन्म दिया। कालांतरम आश्रमे दुष्यन्तस्य शकुंतलया सह मिलनम अभवत्। कुछ समय बाद आश्रम में दुष्यंत का शकुंतला के साथ मिलन हुआ। दुष्यंत पुत्रं लब्ध्वा अतीव प्रसन्नो जातः। दुष्यंत पुत्र पाकर बहुत ही प्रसन्न हुए। सः स्वपुत्रस्य भरतः इति नाम संज्ञाम अकरोत्। उन्होंने अपने पुत्र का भरत ऐसा नाम किया। तो इस प्रकार से हम लोगों ने इस पाठ का Hindi Anuvad किया। छात्रों से अनुरोध है कि आप लोग इस पाठ के शब्दार्थ को, कठिन शब्दों को अवश्य याद करेंगे। अब हम लोग चलते हैं प्रश्न उत्तर की तरफ। कालिदासः का आसीत्। कालिदासः, कालिदास कौन थे? तो कालिदास जो थे श्रेष्ठतमः है ना आसीत्। कालिदासः श्रेष्ठतमः आसीत्, या आप लिखेंगे कि sanskrit भाषाया, sanskrit भाषाया, sanskrit भाषा की जगत गुरु आसीत्, दोनों हो सकता है। कालिदास sanskrit भाषा के सबसे श्रेष्ठ कवि थे या sanskrit भाषाया जगत गुरु आसीत्, दोनों हो सकता है। दुष्यंतस्य पुत्रस्य नाम किम् आसीत्? दुष्यंत के पुत्र का नाम क्या था? तो भरतः। दुष्यंत के पुत्र का नाम भरत था। कालिदास कानि नाटकानि लिखत? कालिदास ने कौन कौन से नाटक लिखे? तो विक्रमोर्वशीयम, मालाविकाग्निमित्रम और अभिज्ञान शकुंतलम। उन्होंने तीन नाटक लिखे। पहले का नाम है विक्रमोर्वशीयम, मालाविकाग्निमित्रम और अभिज्ञान शकुंतलम। शकुंतला कुत्र निवसति स्म? शकुंतला कहाँ रहती थी? आश्रमे, आश्रम में। कालिदास बाल्यकाले कीदृश आसीत्? कालिदास बचपन में कैसे थे? तो मूर्ख, मूर्ख थे। कालिदासस्य पत्न्याः नाम किम् आसीत्? कालिदास की पत्नी का नाम क्या था? विद्योत्तमा। मेघदूतस्य रचनाकारः कः आसीत्? मेघदूत के रचनाकार रचयिता कौन थे? कालिदास। अभिज्ञान शकुंतलस्य नाटककारः कः आसीत्? अभिज्ञान शकुंतलम नाटक के नाटककार कौन थे? कालिदास।
क्वेश्चन नंबर टू में एक वाक्य न उत्तर, एक वाक्य में उत्तर देना है। कालिदास वृक्षस्य शाखायाम उपविश्य किम अकरोत्? तो यहाँ पे प्रश्नवाचक शब्द किम है। कालिदास वृक्ष की शाखा पर बैठकर क्या कर रहे थे? तो केवल किम की जगह पे आप कर्तनम कर देंगे, यानी कालिदास वृक्षस्य शाखायाम उपविश्य कर्तनम अकरोत्, यानी डाली को काट रहे थे। अगला प्रश्न है हमारा, कालिदासस्य विवाह विद्योत्तमा सह केन प्रकारेण अभवत्? कालिदास का विवाह विद्योत्तमा के साथ किस प्रकार से हुआ? तो केन प्रकारेण यानी छलेन। कालिदासस्य विवाह विद्योत्तमया सह छलेन अभवत्। कालिदास का विवाह विद्योत्तमा के साथ धोखे से हुआ। कालिदासस्य काव्य ग्रंथानां लिखत। कालिदास कालिदास के काव्य ग्रंथों के नाम लिखें तो कालिदासस्य कुमार संभवम, मेघदूतम, ऋतुसंहारम, है ना, रघुवंशम कालिदासस्य महाकाव्यम अस्ति। कुमार संभवम, मेघदूतम, ऋतुसंहारम, रघुवंशम कालिदासस्य महाकाव्यम अस्ति। ये कालिदास के महाकाव्य थे। कालिदासस्य नाटकानाम नाम लिखत। कालिदास के नाटकों का नाम लिखें तो विक्रमोर्वशीयम, मालाविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शकुंतलम, है ना, यहाँ पे अभिज्ञान शकुंतलम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आश्रमात् गमन समय दुष्यंतः किम अकरोत्? आश्रम से जाते समय दुष्यंत ने क्या किया? तो आश्रमात् गमन समय, आश्रम से जाते समय दुष्यंत दुष्यंत ने, है ना, स्वयस्य नाम अक्षर युताम मुद्रिकाम अभिज्ञान रूपेण अददत। अपने नाम के अक्षर से युक्त अंगूठी यादगार के रूप में दी। आश्रमात् गमन समय दुष्यंत स्वयस्य नाम अक्षरयुता मुद्रिकाम अभिज्ञान रूपेण अददत। अगला प्रश्न है, दुष्यंत कथम वनम अगच्छत्? दुष्यंत क्यों वन में गए? तो दुष्यंत आखेटम कुर्वन् वनम अगच्छत्। दुष्यंत शिकार करने के लिए वन में गए। महर्षि कण्व वृत्तांतं ज्ञात्वा किम अकरोत्? महर्षि कण्व वृत्तांतं ज्ञात्वा शकुंतलां पतिगृहं प्रेषितवान्।
महर्षि कण्व जो हैं वो सारा समाचार जानकर शकुंतला को पति के घर भेजे। दुखिता शकुंतला कुत्र गता, दुखित शकुंतला कहाँ गई? तो दुखिता शकुंतला मरीचे गता, है ना, मरीच आश्रम में गई। अगला प्रश्न है आपका, अधोलिखित पदय वाक्य निर्माणम कुरुत। नीचे लिखे गए प्रश्नों से वाक्य निर्माण करना है। क है वने, खगा वने निवसन्ति, पक्षी वन वन में रहते हैं। आश्रमे, मुनयः आश्रमे निवसन्ति, मुनि आश्रम में रहते हैं। शाखायाम, वृक्षस्य शाखायाम काकः अस्ति, वृक्ष की शाखा पर कौवा है। सह कार्यम अकरोत्, उसने कार्य किया। दृष्ट्वा देखकर, सह चित्रम दृष्ट्वा गच्छति, वह चित्र देखकर जाता है। रचितवान, सह नाटकम रचितवान, उसने नाटक की रचना की। यहाँ पे पूर्ण विराम रहेगा। नाटकम, अयम नाटकम शोभना अस्ति, यह नाटक सुंदर है। आसीत, सह भल्लुका आसीत, वह भालू है। आप कोई भी यहाँ पे वाक्य बना सकते हैं। पत्नी, सीता रामस्य पत्नी अस्ति, सीता राम की पत्नी है। अनंतरम, अनंतरम यानी बाद में, अनंतरम सागता, उसके बाद वह गई। अगला प्रश्न है आपका, रिक्त स्थानानि समुचित पद पूरयत। नीचे लिखे गए पदों की सहायता से खाली जगहों को भरना है। आश्रमम आगत्य कर्ण सर्वम वृत्तांतम, प्राप्य धातु का लंग लकार में आपको रूप लिखना है प्राप्तवान। यहाँ पे क्तवतु प्रत्यय का प्रयोग किया गया है, भूतकालिक क्रिया बनाई गई है। दुष्यंतः शकुंतलाम एकाम मुद्रिकाम, दा धातु का लंग लकार में अददत। नाटकेषु अभिज्ञान शकुंतलम प्रसिद्धम, अस धातु का लंग लकार में नाटकों में अभि नाटकों में अभिज्ञान शकुंतलम जो है वो प्रसिद्ध था। कालिदासः देवी कृपया विद्वानः, भू धातु का लंग लकार में आपको लिखना है अभवत। कालिदास त्रीणि नाटकानि, अब रच धातु का लंग लकार में रचितवान। दुष्यंत आश्रमम आख्यटम कुर्वन्, दुष्यंत ने आश्रम में स्वीकार किया करते हुए गम गम धातु का लंग लकार में यानी अगच्छत, यहाँ पे हलंत रहेगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव में हम लोगों को sanskrit में अनुवाद कर देना है। कालिदास बचपन में मूर्ख थे। कालिदासः बाल्यकाले मूर्ख आसीत्। कालिदास बचपन में मूर्ख थे। देवी की कृपा से वो विद्वान हुए। देव्याः कृपया सह विद्वान अभवत्। फिर से इसे एक बार देखेंगे। देवी के कृपा से वह विद्वान हुए। देव्याः कृपया सह विद्वान अभवत्। उन्होंने तीन नाटकों की रचना की। सह त्रीणि नाटकानि रचितवान्। कालिदास की पत्नी विद्योत्तमा थी। कालिदासस्य पत्न्याः, कालिदासस्य पत्न्याः की पत्नी, पत्न्याः यहाँ होगा, है ना, विद्योत्तमा आसीत्। दुष्यंत, दुष्यंत हस्तिनापुर का राजा था। दुष्यंत हस्तिनापुरस्य राजा आसीत्। शकुंतला आश्रम में रहती थी। शकुंतला आश्रम में निवसति। दुष्यंत ने शकुंतला से प्रेम विवाह किया। दुष्यंत शकुंतलयाः प्रेम विवाह विवाहम अकरोत्। दुष्यंत ने शकुंतला से प्रेम विवाह किया। यहाँ पे हलंत का निशान रहेगा। महर्षि कण्व प्रसन्न हुए। महर्षि कण्वः प्रसीदति स्म, प्रसन्न हुए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम लोगों को संधि विच्छेद करना है। दैत्यारी, दैत्य जोड़ अरि, तथा आदेश, तथा जोड़ आदेश। उप, उपेंद्र, उप जोड़ इंद्र, महर्षि महाजोड़ ऋषि, राम जोड़ इंद्र रामेंद्र, गण जोड़ ईश गणेश, महाजोड़ उदय महोदय, राज जोड़ ऋषि राजर्षि। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में हम लोगों को रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो पहला प्रश्न है, क्री धातु का लंग लकार में लिखना है। अकरोत अकुरुताम अकुर्वन। ख में है सथा धातु का, इसका तिष्ठ रूप चलता है। अतिष्ठत अतिष्ठताम अतिष्ठन। भू धातु का लंग लकार में आपका यहाँ देखेंगे अभवाव दिया है, यानी उत्तम पुरुष का, तो अभवम अभवाव अभवाम। क्वेश्चन नंबर एट में अधोलिखित अव्यय पदे sanskrit वाक्य निर्माणम कुरुत। नीचे लिखे गए अव्यय पदों से sanskrit में वाक्य बनाना है। तो ततः, ततः यानी उसके बाद, ततः स गृहम अगच्छत, उसके बाद वह घर गया। अधुना, अधुना मतलब अभी, अधुना वयम शयनम कुर्मः, अभी हम लोग सोते हैं, सोएं।
कदा यानी कब, स कदा आगमिष्यति, वह कब आएगा। स्वः यानी कि आने वाला कल, स्वः सोमवासरः अस्ति, कल सोमवार है। हयः यानी कि बीता हुआ कल, हयः रविवासरः अस्ति, कल रविवार था। इदानीम यानी अब, इदानीम सः अपठत, अब वह पढ़ा। मृषा यानी बेकार, सह मृषा अवदत, वह बेकार बोला। पुरा यानी प्राचीन, पुरा का मतलब होता है प्राचीन, तो प्राचीन यानी पुरा काले दशरथः नाम राजा आसीत्, प्राचीन काल में दशरथ नाम के राजा थे। तो मुझे उम्मीद है कि ये पाठ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मेरा ये प्रयास आपको कैसा लगा अपने विचार कमेंट के द्वारा अवश्य बताएंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि मैं जब अगला वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।